नमस्कार दोस्तों अगर SBI में आपका खाता है तो यह वीडियो आपके लिए है हाल ही में SBI ने अपने कस्टमर्स के लिए एक खास तौफा दिया है वह तौफा है WhatsApp Banking तो दोस्तों SBI ने WhatsApp Banking की सुरुवात कर दी है वैसे यूँ कहें तो WhatsApp Banking की सर्विस HDFC, Bank of Brother, Axis Bank जैसे कई सारी बैंक अलरी दे रही थी पर SBI ने हाली में इसकी सुरुवात की है और इस सर्विस को यूज करके आप WhatsApp पर अपने SBI खाते को completely manage कर सकते हैं SBI Banking को अपने WhatsApp पर activate करने के लिए आपका mobile number आपके bank से link होना चाहिए दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें ताकि ऐसी ही धेड़ सारी वीडियो आप तक पहुँशती रहे SBI WhatsApp Banking को activate करने के लिए आपको अपने mobile के SMS में जाना होगा और यहाँ पर आपको एक नया message टाइप करना होगा और यहाँ पर आपको caps में टाइप करना होगा WA REG space और आपको अपना account number टाइप करना है account number टाइप करने के बाद आपको इसे भेज देना है 72089-33148 पर इसके बाद SBI के तरफ से एक आपको confirmation message आएगा जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है Dear customer, you are successfully registered for SBI WhatsApp Banking Services और यहाँ पर मुझे एक WhatsApp पर भी SMS SBI के तरफ से आया हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसमें लिखा हुआ है Dear customer, you are successfully registered for SBI WhatsApp Banking Services For further details, please type Hi SBI तो दोस्तों अब हम check करते हैं यहाँ पर हम type करते हैं Hi SBI और इसे send करते हैं send करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर SBI के तरफ से reply आया है 1 reply करना है अगर account का balance check करना है 2 reply करना है अगर आपको mini statement चाहिए और 3 reply करना है अगर आप WhatsApp Banking deactivate करना चाहते हैं इसके लिए यहाँ पर type करते हैं 1 1 type करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा account balance आगया reply में अब हम type करते हैं 2 अब यहाँ पर हमारा mini statement generate होके आ जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं last 5 transaction mini statement में जैसा होता है यहाँ पर मुझे reply में आ गया है अगर आपको WhatsApp Banking पसंद नहीं आई तो आप यहाँ पर 3 type करके इसे deactivate कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरह आप SBI WhatsApp Banking activate कर सकते हैं और आप WhatsApp के जरिये आप अपना account balance और mini statement चेक कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करें अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe करें मिलते हैं एक और नया interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद, जै भारत